जैसे ही गर्मी शुरू होती है उसके कुछ ही दिनों बाद आम हर जगह दिखने लगते हैं और ऐसा लगता है हर जगह आम देखकर जैसे आम का त्यौहार आ गया है और घरों में भी आम से अलग अलग तरीके के रेसिपीज़ बनाई जाती है। तो उसी में से एक रेसिपीज़ है आम पापड़, जो कि खाने में तो बहुत लाजवाब होता ही है। इसको हम बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं और काफ़ी महंगा भी मिलता है। तो आज मैं आपको ऐसे तरीके बताऊँगी बहुत आसानी से जो बनकर तैयार होंगे, साथ में बहुत कम समय लगेगा और इसमें पैसे तो कुछ लगते ही नहीं। आपको मैं क्या बताऊँ, बिल्कुल सस्ते में बनकर तैयार होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मेरे साथ आम पापड़। यहाँ पर इसके लिए मैंने एक किलो पके आम लिए हैं। आप कोई भी आम यहाँ पर पका हुआ यूज़ कर सकते हैं। तो एक किलो आम को हम अच्छे से पहले धो लेंगे और धोने के बाद इसको हम पील कर लेंगे। तो चलिए हम इसको पील करना शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले हम इस आम का ऊपर का हिस्सा इस तरीके से अलग कर देंगे और इसके बाद इसके छिलके को इससे अलग कर देना है। इसी तरीके से हमें सारे आम में करना है। तो सबसे पहले हमें आम को अच्छे से छील लेना है। देखिए सारा आम छिल गया और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर इंजॉय भी कर लिया आम को चेक करने में कि आम मीठा है कि नहीं। तो आम अंदर से मीठा है, लेकिन आम पापड़ बनाने के लिए हमेशा हम ऐसे आम को यूज़ करते हैं जो अंदर से कच्चा होता है थोड़ा सा। इस टाइम जो आम आते हैं वो अंदर से थोड़े से सफ़ेद होते हैं, कच्चे होते हैं। ये आ, इसका हमें समझ नहीं आता कि हम इनको कैसे यूज़ करें। तो इसको आम पापड़ बनाकर हम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इससे ना तो हमारे शेक अच्छे लगते हैं, ना ये खाने में अच्छा लगता है। तो इसका एक ही तरीका बहुत अच्छा है कि हम इसके आम पापड़ बनाकर कितने भी रख लें, सालों साल आराम से घर में यूज़ कर सकते हैं और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होते। तो इस तरीके से देखिए सारे आम को छील कर मैंने काट लिया छोटे छोटे पीसेस में। अब आइए इसको मिक्सर जार में ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ लगाया मैंने ढक्कन और अब इसके बाद हम इसको मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेते हैं। हमें बिल्कुल एक फाइन पेस्ट इसका बनाकर तैयार करना है, कोई भी डले इसमें नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ये बहुत जल्दी आराम से पेस्ट बन जाता है, बहुत सॉफ्ट होते हैं आम। तो देखिए आम का पेस्ट बिल्कुल बनकर फाइन तैयार हो गया। इसी तरीके का पेस्ट हमें चाहिए। अब वैसे तो इसमें कुछ भी नहीं है, एक भी डले नहीं है, फिर भी फॉर सेफ्टी हम इसको एक बार छान लेते हैं जिससे बिल्कुल ये प्लेन निकलेगा। तो आप देखिए मैं इस तरीके से इसको पूरे को यहाँ पर छान लूँगी, जैसे हमारे पा जब पापड़ बनेंगे तो उसमें कहीं भी कोई डले नहीं आएंगे, सब बहुत चिकने चिकने आराम से बन जाएंगे। तो देखिए पूरे आम को मैंने यहाँ पर अच्छे से छान लिया है। अब इसको हम पकाएंगे। पकाते वक्त हमें थोड़ी चीज़ों का ध्यान रखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। पहली बात तो ये जब पकेगा तो इसमें से बहुत छींटें आएंगी, इसमें जलने के चांसेस बहुत होते हैं। तो आप इसमें लिड को ऊपर लगाकर तब इसे पकाइए और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है और साथ साथ में चलाते रहना है, नहीं तो ये इसका फ्लेवर बदल जाएगा नीचे से यदि ये पकड़ लिया तो। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें बनाना है। तो यहाँ मैं चीनी का यूज़ नहीं कर रही हूँ, इस बात का ध्यान रखिएगा। मैं गुड़ का यूज़ कर रही हूँ, मैं इसको हेल्दी वर्जन में बना रही हूँ। तो मैंने एक कप गुड़ लिया है। एक कप गुड़ एक किलो आम के लिए काफ़ी है और बिल्कुल परफेक्ट मीठा होता है।
यदि आप थोड़ा बहुत मीठा और ज़्यादा चाहते हैं तो आप इसको डेढ़ कप कर लीजिएगा। अब इसको डालने के बाद हमें 10 से 15 मिनट आराम से लग जाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर और इसको पकाने में। जब ये बिल्कुल अच्छे से छोड़ने लगेगा, बर्तन बिल्कुल चिकना हो जाएगा, जैसे हमारा सूजी का हलवा होता है उस तरीके से जब ये तैयार हो जाएगा तो इसका मतलब ये हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो देखिए पकाते पकाते मुझे यहाँ दस मिनट हो चुके हैं। दस से बारह मिनट बाद देखिए इसका रंग चेंज हो गया, पूरा टेक्सचर ही चेंज हो गया और देखिए बिल्कुल ये चिकना हो गया है। तो इसको मैं अब यहाँ पर गैस को ऑफ़ करती हूँ। लगभग पंद्रह मिनट हो चुके हैं। इसको डालने से पहले प्लेट में यहाँ पर हम इसको ग्रीस कर लेते हैं। यदि आपके पास स्क्वायर शेप का कोई बर्तन हो तो उसमें करिएगा तो बहुत प्रॉपर शेप में निकल के आएगा आम पापड़, लेकिन मेरे पास ऐसा कुछ नहीं था तो मैं प्लेट में ही आपको दिखा रही हूँ। तो हमने दो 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 से तीन करछिल हमें आम पापड़ लेना है और इसको फैलाते वक्त हमें इसे बात का ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा मोटा ना बने, ना बहुत ज़्यादा पतला बने। इस तरीके से देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि हमें जैसे बाज़ार में मिलता है ना, बिल्कुल उसी लेयर में उतना ही मोटाई इसकी रखनी है। तो उसको ध्यान में रखते हुए हम इसको चिकना कर लेंगे। मैंने यहाँ एक स्पैचुला लिया और उसे इसको सारे को बराबर कर दूँगी और जो जो एक्स्ट्रा इस स्पैचुला में लग रहा है उसे मैं बर्त कढ़ाई में या पैन में अलग कर दूँगी। तो एक मैंने बनाया जो आम पापड़ वो बिना मसाले के बनाया, वो प्लेन था। अब मैं आपको मसाले वाला आम पापड़ बनाना बता रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर यूज़ किया है, आधा चम्मच काला नमक और एक चम्मच यहाँ पर चाट मसाला डालकर इनको मिला देंगे। इससे इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, चटपटापन आता है, तीखापन आता है, जो कि अच्छा लगता है आम पापड़ में। तो आप देखिए अब मैं ये वाला मसाले वाला आपको आम पापड़ बना के यहाँ पर फैलाकर दिखा रही हूँ। इसका रंग भी थोड़ा सा आपको दिखेगा अलग सा, थोड़ा सा हल्का लाल हो जाता है। तो इसको भी हमें उसी तरीके से फैलाना है जैसे हमने प्लेन आम पापड़ को फैलाया था। इसमें भी कुछ ज़्यादा नहीं करना। और इन एक किलो आम में मेरी चार प्लेटों में आराम से ये फैल गया था। तो आप सोच लीजिए कि हमें कितने बर्तन की ज़रूरत होगी जब आप एक किलो आम से आम पापड़ बनाएंगे। तो इस तरीके से मैंने चार प्लेटों में देखिए फैला दिया है। अब इसको हम एक दिन तक, इस जो गर्मी अभी चल रही है इसको आप पंखे के नीचे रखेंगे तो एक दिन में आपका अच्छे से आम पापड़ सूख जाएगा। और यदि आप इसे धूप में रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा डस्ट का ध्यान रखिएगा कि डस्ट ना लगे। तो देखिए एक दिन के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ, लगभग 24 घंटे के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ। तो देखिए हाथ लगाने से बिल्कुल चिकने हो गए हैं, कहीं से कुछ नहीं चिपक रहे, सूख चुके हैं। अब इसे देखिए मैं नाइफ़ की इस तरीके से नाइफ़ की हेल्प से इसको हटा लूँगी। देखिए देखिए कितने आराम से, बहुत ही आराम से चिकने चिकने बिल्कुल आम पापड़ हमारे। देखिए लेयर कितनी मोटी है, इतनी बाज़ार की लेयर हमें मिलती है, उसी तरीके से मैंने बिल्कुल बनाया। और ये हमारा यहाँ पर मसाले वाला नहीं है, प्लेन वाला है। आप देखिए इसमें कहीं कोई लाल मिर्च नहीं दिख रही, कोई चाट मसाला नहीं दिख रहा, बिल्कुल प्लेन दिख रहा है। तो ये हमारा प्लेन वाला है, इसमें बिल्कुल एक आम का स्वाद आता है, कोई चटपटापन नहीं आता। आपने खाया होगा कई बार तो देख लीजिएगा आपको कौन सा वाला ज़्यादा अच्छा लगता है, साथ में ये बताइएगा आप मसाले वाला आम पापड़ या प्लेन वाला। मुझे तो मसाले वाला अच्छा लगता है क्योंकि इसमें थोड़ा तीखापन आता है। तो इस तरीके से मैंने एक प्लेट में बनाया था प्लेन वाला, जो इस तरीके से निकल गया। देखिए कितना शाइन कर रहा है, कितना सुंदर बना है हमारा आम पापड़। और लेयर भी देखिए बहुत ना ज़्यादा मोटी ना बहुत पतली। तो इस तरीके से ईज़िली हम घर पर कभी भी आम पापड़ बना सकते हैं। मुश्किल से पंद्रह मिनट लगेंगे और सूखने में तो कोई टाइम लगता ही नहीं। गर्मी जो पड़ रही है उससे हमें पता ही है कि आम पापड़ बहुत आराम से सूख जाएंगे। तो यहाँ देखिए अब मैं मसाले वाले जो चटपटे तीखे वाले मस बनाए थे उनको भी नाइफ़ की हेल्प से हम ऐसे ऐसे धीरे धीरे हमें सॉफ्ट हैंड से हटाना है क्योंकि बहुत मुलायम होते हैं, बहुत सॉफ्ट होते हैं। तो आप बहुत इसके इनके साथ हार्डनेस हैंड से मत करिएगा, बहुत सॉफ्टली। देखिए मैं आपको दूसरा पापड़ भी यहाँ पर निकाल के दिखाई, कितनी बढ़िया शेप आ रही है, क्या रंग आ रहा है। और साथ में ये हेल्दी है क्योंकि ये गुड़ से बने हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। गुड़ से बनाने में भी कोई फ़र्क नहीं आता, बस हल्का सा कलर का अंतर आता है। यदि आप थोड़ा सा ये इसमें येलो कलर मिला लेंगे तो बिल्कुल वो कलर की भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैंने नहीं मिलाया क्योंकि मुझे इसको हेल्दी वर्जन में बनाना था। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। आप देखिए मैं इसकी कटिंग करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे जैसे बाज़ार में मिलते हैं। तो उसके लिए हमें कुछ नहीं करना, इसका जो साइड की जो एजेस जो हैं उनको हटा देंगे। तो मैं यहाँ पे स्केल से आपको काट कर दिखा रही हूँ जिससे परफेक्टली हमारा बाज़ार का लुक बिल्कुल आए। तो इस तरीके से देखिए मैं चारों तरफ से इसकी जो एजेस हैं उनको साइड कर दूंगी। देखिए कितने चिकने चिकने आराम से निकल रहे हैं, देखते ही मन खुश हो जा रहा है। जब मैंने इनको निकाला तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो देखिए जो साइड वाले थे निकले हुए थे उनको मैं यहाँ पे ऐसे रोल बना लूँगी। इस तरीके से भी आप बनाकर डिब्बों में रख सकते हैं, सालों साल एंजॉय कर सकते हैं, ख़राब होने वाली चीज़ है ही नहीं। और इसको जब मन करे कुछ खट्टा मीठा चटपटा खाने का तो आप इसे खा सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर ऐसे रोल सारे बना लूँगी जिनके एजेस मैंने निकाल दिए। आप देखिए प्रॉपर इसी तरीके से कटिंग होती है और इसी तरीके से पैकेट में आम पापड़ मिलते हैं। मैं तो अक्सर जब भी वैष्णो देवी जाती हूँ तो वैष्णो देवी में ज़्यादातर मैंने आम पापड़ देखे हैं। तो यही तरीका होता है उनका जो मैं आप आज आपको यहाँ पर बता रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैं सारों को स्क्वायर शेप में यहाँ पर काट लूँगी। साइज छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जैसा आपको चाहिए। तो एक आम पापड़ जो था वो मैंने निकाल के देखी दिखा दिया। और ये देखिए यहाँ पर मसाले वाला, इसमें लाल मिर्च हल्की हल्की दिख रही है जिससे पता चल रहा है। और ये देखिए ये प्लेन वाला है जिसमें हमने कोई मसाले नहीं मिलाए, तो देखने से ही पता चल रहा है कि कौन से मसाले वाले हैं कौन से बिना मसाले वाले हैं। अब आइए दूसरे आम पापड़ को भी हम इसी तरीके से यहाँ पर कट कर लेंगे। तो इस तरीके से आप घर में कभी भी बनाइए और ये गर्मी का सीज़न है तो बनता है एक बार आम पापड़ घर पर बनाना और एंजॉय करना। तो ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे तरीके से, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस कुछ बातों का ध्यान रखिएगा, आम में जो हम शुगर लेंगे जो गुड़ लेंगे उसका हिसाब बिल्कुल परफेक्ट यूज़ कीजिएगा।
और पकाते वक्त ध्यान रखिएगा, स्लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाइएगा और अच्छे से पकाइएगा, टाइम लगता है, और कवर करके पकाइएगा जिससे आपकी किचन का गंदी ना हो, गैस गंदा ना हो और आपके ऊपर छींटे ना पड़े। तो इन सारी बातों का यदि ध्यान रखेंगे ना तो आपके आम पापड़ भी बिल्कुल परफेक्टली बाज़ार की तरह निकल कर तैयार होंगे। तो ज़रूर इस तरीके से आप भी बनाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, सभी चीज़ें बहुत अच्छे से बन जाएंगी। यदि आप पहली बार भी ट्राई कर रहे होंगे ना तो पहली बार में भी आपके बहुत परफेक्टली बन जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार आम पापड़ की रेसिपी मेरे वीडियो के हिसाब से। और यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इसी तरह मुझे मोटिवेट करते रहें अपनी लाइक से और सब्सक्राइब से। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो मैं ज़रूर लाती रहूँगी। अब नेक्स्ट वीडियो तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।